तो एक टेक्नोलॉजी हम यूज़ करते हैं ईथरनेट में बेसिकली होती है, जब hub वगैरह यूज़ होते हैं ना तब ये चीज़ होती है C S M A C D. So that stands for carrier sense multiple access, multiple access, और इसे बोलते हैं collision, carrier sense multiple access, and this is stands for collision detection. तो होता क्या है ट्रैफिक में, जैसे hub है, कोई भी डिवाइस है hub, जैसे hub में ही यूज़ होती है ट्रैफिक मोस्टली, तो hub है जैसे, तो hub के सिनेरियो में क्या होगा कि hub क्या बोलता है, कैरियर सेंस मल्टी, मतलब एक ही टाइम पे एक पीसी बात कर सकता है, एक ही टाइम पे एक पीसी बात कर सकता है। जैसी दो पीसी आपस में एकदम डेटा सेंड करते हैं तो एक collision हो जाता है। तो वही हम चेक करने वाले हैं कि कैसे होता है। तो C S M A stands for carrier sense multiple access, C D stands for collision detection. तो ये टेक्निक ईथरनेट में यूज़ होती है जिससे कोलिजन्स हम देख सकते हैं। तो ज़्यादातर hub जहाँ यूज़ होता है वहाँ पे होती है। तो ईथरनेट जिस जब वायर्स यूज़ होती हैं तभी होता है। तो कंप्यूटर वन ने डेटा सेंड करना है सर्वर वन को, तो computer one wants to send data frame. तो डेटा क्यों इसमें फ्रेम होगा, क्योंकि ये डेटा लिंक लेयर पे, क्योंकि ये मैक एड्रेस पे बात कर रहे हैं जैसे। तो computer one must listen to the, पहले ही लिसन करता है कि कोई और डेटा सेंड तो नहीं कर रहा है इस टाइम। देखो पूरे नेटवर्क में कोई नहीं सेंड कर रहा और इसे ग्रीन लाइट मिल गई कि तू सेंड कर सकता है, तो ये डेटा सेंड हो गया और ये सबके पास चला गया। जिसके पास गया वो उसने रिप्लाई कर दिया और बाकियों ने वो पैकेट, वो फ्रेम डिस्कार्ड कर दे दिया। अब, अब ये दोनों आपस में डेटा सेंड करना चाह रहे हैं, जैसे ये भी डेटा सेंड कर रहा है और ये दोनों लिसन कर रहे हैं, और उन दोनों को within a fraction of seconds allow कर दिया कि तुम इकट्ठे डेटा। अभी क्या हुआ देखो, ये लिसन कर रहा था, ये भी लिसन कर रहा था, कोई डेटा सेंड तो नहीं कर रहा था। जब दोनों ये लिसन कर रहे थे तब तो कोई नहीं भेज रहा था, बट अब दोनों ने फॉरवर्ड कर दिया क्योंकि उस टाइम उन्होंने पहले चेक किया कि कोई नहीं भेज रहा। जैसे हम कई बार हम जैसे बात भी करते हैं, जैसे कोई ग्रुप में बैठे होते हैं तो कोई बात नहीं कर रहा होता, तो हम जैसे बात करते हैं बट साइमल्टेनियसली दो इकट्ठे लोग बात करने लग जाते हैं और फिर वो एक दूसरे को कहते हैं या सॉरी ये वो, ठीक है। तो यही चीज़ हो रही है यहाँ पे। तो जैसी उन्होंने पहले देखा कि कोई नहीं बोल रहा है, ठीक है कोई बात नहीं, तो ये क्या करते हैं इकट्ठे बोलना स्टार्ट कर देते हैं। सो इकट्ठे ये डेटा सेंड कर देते हैं। तो ये इधर भी ट्रैफिक गया, इधर भी गया, और ये देखो ये दोनों आपस में यहाँ पे क्या हो गया, collision, क्योंकि hub पे सिर्फ एक ही बंदा एक टाइम पे बात कर सकता है। तो जैसी collision होता है, ईथरनेट में एक टेक्निक होती है C S M A C D, तो ये क्या करता है, एक रैंडम टाइम मिल जाएगा सारे डिवाइसेस को, एक इसे जैम सिग्नल बोलते हैं। जैम सिग्नल में क्या होगा, जैम सिग्नल और जैमिंग सिग्नल एक ही बात है, जैम सिग्नल जैमिंग सिग्नल, ठीक है। तो जैमिंग सिग्नल ऑन हो जाएगा और ये सबको एक्टिव कर देगा कि तुम्हें रैंडम टाइम जनरेट करना है। इन सबको एक रैंडम टाइम मिल जाता है। रैंडम टाइम से क्या करते हैं, दोबारा फिर डेटा सेंड करते हैं। तो collision detection हुई है यहाँ पे। collision डिटेक्ट होने के बाद जैसे collision हो जाता है तो ये डेटा थोड़े टाइम के लिए रोक लेते हैं, फिर दोबारा एक रैंडम टाइम ले लेते हैं, मान लो दस सेकंड, बारह सेकंड, तेरह सेकंड, तो सारे डिवाइसेस रैंडम टाइम के अकॉर्डिंग फिर दोबारा से रिफ्रेश हो जाता है। जैसे हम कंप्यूटर पे रिफ्रेश बटन दबा देते हैं ना, ऐसे ये रिफ्रेश करता रहता है जैसे पर collision होता है। बट collision होने के चांसेस बहुत कम है, रेयर होता है बट होता है। पर hub एक अच्छा डिवाइस नहीं है, तो स्विच के केस में कभी भी नहीं होता। तो सिंस नो एक्टिविटी डायरेक्ट तो दोबारा ही भेज देता है। तो ऐसे ऐसे जो जिसके बाद भेजना वो येस करता है, बाकी सारे डस्टबिन में यानी कहीं पे भी डिस्कार्ड कर देते हैं पैकेट। तो ये लिखा भी है, remember that collision rarely occur in networks that use switches. तो स्विचेस क्योंकि फुल डुप्लेक्स होते हैं, ज़्यादातर ये हाफ डुप्लेक्स नेटवर्क्स में होता है। हाफ डुप्लेक्स कौन से होते हैं आपके? हाफ डुप्लेक्स क्या होते हैं, पहली बात मैं ये बता दूं, हाफ डुप्लेक्स होते हैं जो एक टाइम पे ही सेंड कर सकते हैं ए, और एक ही टाइम पे रिसीव कर सकते हैं, बट बोथ साइमल्टेनियसली बात नहीं कर सकते। बट फुल डुप्लेक्स में वो बात भी कर सकते हैं इकट्ठे और, और रिसीव भी कर सकते हैं, डेटा सेंड भी कर सकते हैं, रिसीव पे। हाफ में one at a time, but full duplex में दोनों साइड। तो ये चीज़ होती है। तो स्विच के केस में बहुत रेयर है, कभी होगा बट ऐसा हो ही नहीं सकता। hub के केस में ये चीज़ें हो सकती हैं। सो परफॉर्मेंस डिग्रेडेशन वगैरह आते हैं, तो, तो that's why switches were developed to replace hubs, क्योंकि ये मैक एड्रेस लर्न करता है और बहुत सारे फीचर्स होते हैं। तो this is all about carrier sense multiple access. जब आप hub के बारे में पढ़ोगे तो ये hub के साथ थ्योरी में कॉन्सेप्ट होता है what is C S M A C D. तो hub क्या करता है, जैसी collision इकट्ठे डेटा सेंड कर देते हैं लोग, तो एक jamming signal, jam signal active हो जाता है, उससे सबको सारे पीसीस को एक रैंडम टाइम मिल जाता है, तो वो उससे रिफ्रेश हो जाते हैं और वो डेटा फिर वो दोबारा सेंड करने लग जाते हैं। सो, बड़ा सबको टॉपिक ये बड़ा टफ लगता है यार, what is C S M A C D. Data communication books होती हैं जो बीटेक वगैरह इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स में होती है, तो ये टॉपिक होता है उसमें। तो दिस इज ऑल अबाउट, सबसे पहले वो कैरियर सेंस पहले collision detection करता है, मतलब चेक करता है कि collision हो तो नहीं रहा, पहले लिसन करता है कि collision कोई, कोई बोल तो नहीं रहा। जब कोई नहीं बोलता तब वो डेटा सेंड करता है, और अगर बोलते हुए डिटेक्शन होगी यानी एरर आ गया, वो collision आ गया, तो उससे जैमिंग सिग्नल ऑन करता है और उससे फिर रैंडम टाइम अमाउंट जनरेट करता है और रिफ्रेश करके दोबारा से वो नए सिरे से स्टार्ट करते हैं। So thank you.